कि आप सभी का स्वागत है देखे और सीखे दा नीटिंग चैनल में मैं सब फिर से कुछ नहीं या लिक है हूं तो यहां पर आपको उन इतनी थोड़ी से लगेगा आपको एक ग्राम से भी कम उन लगेगी इसमें यह एक ग्राम के लगवा गुल लगेगी ठीक है तो यहां प यानि उल जो है इसे थोड़ा सा इस तरह से हम लंबा कर देंगे ठीक है और यहां इस तरह से ऐसे कर लेंगे ठीक है यानि मैजिक रिंग बनाना बस इस तरह से राउंड कर लेना है और यह जो धागा इसे खीचते हुए अपनी और लाएंगे ऐसे और इस धागी को इधर ल चाहरोन है देखने के वाद राउंड करेंगे सबता रहने के वासं रहना है हुआ हुआ है दो यहां चाहिए मैं इसे तरह से था और इसे हम जॉइंट कर लेंगे अब एक चेन बनाते वे धागे को कट करेंगे जितना धागा लंबा उधर था उतनी धागा लंबा करते वे हम इदर इसे कट कर लेंगे अब इस धागे को हम पीछे की साइड लेके चले जाएंगे ऐसे बीच में लेके चले जाना है ऐसे डाला हमने कट किया इस धागे को नीचे लेके चले जाएंगे ऐसे खीच लेंगे अब इसे ठीक है इस तरह सा हमारे चोटी सी रिंग बन गई अब देखिए यहां पर वाइट कलर का धागा लेंगे हम सबसे पहले तो एक गांट लगा लेंगे गांट लगाने के बाद ऐसे लिया गांट लगाया इसे मजबित कर लेंगे अब यहां पर हमने 6 सिंगल क्रोस्या बनाया होता है ठीक है सबसे फर्स्ट वाले यहां पर डालेंगे किसी में भी डाल सकती है कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं इस चैन पर हमने डाला यहां पर ऐसे लिए इस जगह पर डालेंगे क्रोस्या और इस धागे को खिचते वे ल हमने टाइट के ऐसे काउंट लेकरेंगे, अब काउंट करना आपको, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे और यह साथ, टोटल हमने यहाँ पे 7 चेन बेना ठीक है, यहाँ से, 1, 2, 3, 4, 5, 6 और यह 7, अब जो धागर लगा हुए देखें, यह वाला इस चेन को छोड़ देना, उसके बगर वाली चेन से हम यहाँ पे सिंगल क्रोस्या करेंगे, टोटल 5 सिंगल क्रोस्या करना आपको, एक सिंगल क्रोस्या, दो सिंगल क्रोस्या, तीन सिंगल क्रोस्या, चार सिंगल क्रोस्या, और यह 5 सिंगल क्रोस्या, 5 सिंगल क्रोस्या करने के बाद देखें, अब जो एक सिंगल क्रोऌ से हमारे बचावा था चाठी नमर का सिंगल क्रोऌ से इस पर चेंगे फोल सी जाएंक एक फिर यहां के यूपा पीचे इस तरह से बना रहे थे यहां पर आके जॉइंट कैसे पलट लेना मैं एक चैनल ला अब देखी यहां पे लेंगे दीख रहा है यहां पे देखिल यह जगा पे डालेंगे चेन फे एक सिंगल क्रोशय किया ए को स्वर्ड एक स्लिप निष्ट किया दूसरे स्लिप किया अब दो साओ आंगे पे सिंगल क्रोशय करें है एक सिंगल क्रोश्य है और यह दूसरी सिंगल क्रोश्य है क aos 2 में हमने स्लिपे इस्टिच इस किया नायाए चार हो गई त्स पाँचन प्रोब का डिया यह करोिके फिर से कर और ये तीन इसे chain को आपको loose नहीं बनाना है अब इस तरह से फिर से पलट लेंगे जहां सबने single crochet किया हुआ था इस जगा पर लेंगे और फिर से हम इसे उसी जगा पर डालेंगे और इस chain से निकालेंगे यानि कि फिर से हमें slip stitch कर लेना है तो देखें दो कोने निकल के थी slip stitch किया हुआ था या single crochet से सब में एक-एक side stitch वाली लेंगे और slip करते वे नीचे जाएंगे एक बर slip किया दूसरी बर slip किया तीसरी बर slip किया ये चौथी बर slip किया ठीक है चार बर slip कर लिए हमने अब जहां से में start किया हुआ था जिस chain से इसी chain पर लेंगे और फिर से एक बर और slip stitch कर लेंगे तो कुछ इस तरह से हमारी ये बनके आ गई है ठीक है अब क्या करेंगे एक chain पर था हमारी बनके यहां पर हमने 6 chain बनाये वा था अब उसके अगली वाली chain पर जाएंगे ऐसे इस chain पर भी हम एक पहले slip stitch करेंगे इसके बाद फिर से हम यहां पर एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ यानि 7 chain हमने बना लिया यहां से यहां तक अब देखें क्या करेंगे 7 chain बनाने के बाद फिर से जिस पर धागा लगा हुँआ इस chain को skip कर देंगे उसके next वाली chain से हमें single crochet बनाना है तो एक single crochet दूसरी single crochet तीसरी single crochet चाखी single crochet और यह पांच भी single crochet पांच से करने के बचे गए आपने पास एक chain यहां पर हम slip stitch कर लेंगे ठीक है slip stitch कर लिया अब जिस chain से हमने start किया था उसी chain पर फिर से डालेंगे और slip stitch कर लेंगे chain 1 लेंगे यानि एक chain लेना है फिर सिधर पलट जाएंगे ulti side अब यहां पर देखें पहली बार slip stitch करेंगे count किजेगा एक slip stitch किया दूसरी वाली chain पर जाएंगे दो slip stitch किया अब दो पर हमें single crochet बनाना है एक single crochet और उसके अगली वाली पर फिर से single crochet ठीक है इस तरह से हमने slip stitch किया दो single crochet अब जो पांच को नमबर का chain आएगा उस पर हमें slip stitch फिर से कर देना है इस तरह से अब यहां से तीन chain लेंगे एक तो और यह तीन इस chain को tight करेंगे ज्यादा lose नहीं करेंगे अब इसे फिर से सीधह तरफ ले लेंगे जिस तरह से सीधह दिसा है अब यहां से द यहां पर डालेंगे slip करने के वाद फिर यह दूसरा slip हो गया फिर यहां पर डालेंगे तीसरा slip stitch हो गया चौथा slip stitch हो गया फिर यहां पर डालेंगे पांचवा slip stitch हो गया और जहां से हमने स्टार्ट किया थे जिस chain से फिर उसी chain पर डालेंगे जितनी बार बनाएंगे हम यह एक पंखोडी उतनी बार एक ही chain से हमें बनाना ठीक है स्लिप हो गई हमारी दू पंखोडियां बन गए अब तीसरे नंबर चेन पर आ जाएंगे यारे थर्ड नंबर चेन पर फिर यहां पर एक स्लिप stitch करेंगे ठीक है फिर एक चेन लेंगे और यहां से ब एक चेन लेंगे अब दू तीन चार पांच छे और यह साथ इसी तरह स हमें छे पंखोडियां बनाके रेडी करना है जुछ आगी दिखाते हुए फिर में आपको छे पंखोडिया बनानी के बाद यहां पर देखे छे पंखोडिया बनाके हमने कंप्लेट कर लिया ठीक है अब यह जो दू धागा है अब इससे क्या करेंगे आप बीच मेलाएंग कि इस जगह पर एक चेन बनाते हैं धागे को इधर पहले निकाल लेते हैं ठीक है इसे लिए हो गया इसे बीच पे लाना है इधर का से पेगरना नहीं चाहिए जैसे वह उसी तरह से रहने दूना अब इसी कि नापका एक धागा और ले लिए लेंगे हम इस तरह से जहां से हम इसे जगह से लेंगे यह दूसरे से ले सकते हैं दूसरे से ले रहते हैं इधर से हैं अब इस तरह से निकाल देना और इसे बराबर कर लेंगे अब यहां पर इस तरह से अगर मोटी से कर रहें तो दो ही रहने दे अगर आookyसे लिए दोनों सड है अब इसे यहां पर गांट लगा देते तो इस्तारा से हाई है tu गांट लगाने के वाद अब देखी क्या करेंगे में इस तरह से अब देखी क्या करेंगे दो थागा एक धागा साइड है एक धागा हमने उंगलियों के बीच में रख लिया अब यह जा ध्यागा नीची वाला धाग कुछ इस आप किया करेंगे इस क्रोषय को बीच में रखेंगे अब जविए करेणब दागा उपर से फोल्ड कर देखेंजे Mansi सिंगल कढ़ेंगे इस तरह से कि थरसे से टाइट करना है अब को करेंगे भागे को अब उपर बला जो नथागा इसे लेंगे पकड़ेंगे इस तरह से करते हैं ले पेटेंगे और यह दो धागे इसके उपर से निकालेंगे फिर एक बार रेपेटेंगे और इन्हें दो के उपर से निकाल लेंगे ठीक है एक बार और कर लेंगे इस तरह से अब यहां पर क्या करेंगी इस धागे से लेंगे और एक गांट लगाते हैं यहां पर धागे को हम यहां पे कट कर लेंगे ऐसे लिए दोने धागे निकाल लेना आपको इधर से भी और इसे और इस तरह से करते वे हम यहां पे टाइट कर लेना है मजबुती से चाहिते एक गांट और लगा ले यहां पे धागे को कट कर लेंगे अब धावे को कट करेंगे अब देखे इस तरह से हमारी ये हर सिंगार के फूल बनकी रेडी हो गए ठीक है कुछ इस तरह से अब हम यहाँ पे इसमें देखते हैं कि कितनी ग्राम उल लगी है जीरो दिख रही है इस फ्लावर को यहाँ पर रखेंगे देख सकते हैं इसमें जीरो ग्राम उल लगी एक जड़ा भी इसमें कोई भी इसमें नहीं काउंट हो रहा फिर से दिखा देती हैं आपको इस तरह से लेना आपको यह पर जीरो दिख रही है इस फ्लावर को यहाँ प डिजाइन और यह फ्लावर पसंद आया हुगा तो पसंद आया हुगा तो प्लीज वीडियो के एक लाइक करते हैं तो मिलते हैं कुछ न्यू वीडियो के साथ थैंक यू